नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है अपनी YouTube चिनल PFP में आपका और मेरा दोनों का स्वागत है बहुत दिनों के बाद में वीडियो बना रहा हूं कुछ दिन बिजी हो चुका था लेकिन अब वापस आ चुका हूं तो रेगूरली वीडियो बनेंगे और अपलोड भी होने वाल हैं तो आज 20 अक्टूबर 2021 को मार्केट का सेंटिमेंट नेगेटिव नजर आता है निफ्टी 50 0.83% नीचे निफ्टी बैंक 0.06% नीचे इसके बावजूद हमें लोगों के पोर्टफोलियो में 2-3% की भारी गिरावट नजर आती है उसका सिंपल रीजन है मिड़ में भारी गिरावट हो रही है निफ्टी मिड़ कैप हमें 2% नीचे नजर आता है कल भी इसी प्रकार की गिरावट देखने को मिली थी आज भी हमें सेम सिनेरियो कंटीनू रहता हुआ नजर आया स्मॉल कैप में भी सिमिलर सिचिवेशन बनी हुई है एडी रेशियो में भ कॉमोडिटी के बारे में बात करें तो क्रूड आयल नाचरल गैस में 1.5% की गिरावट है गोल्ड सिलवर में आधे 1% की तेजी दिखाई पड़ती है करंसी के बारे में बात करें तो रुपी आपको बहुत ज्यादा वीक नजर आता है 74.87 हो चुका है क्लियरली बहुत ज् इसी शांती नजर आती है निफ्टी के इंट्राडे चार्ट पर में क्लियरली नजर आता है कि आज का महौल शुरुवात से ही नेगेटिव था बियरिश महौल देखने को मिला था और पूरे दिन सेम ट्रेंड आपको कंटिन्यू रहता हुआ नजर आया स्लाइट रिकवरी फिर से गिरावड स्लाइट रिकवरी फिर से गिरावड एक ट्रेंडिंग मार्केट हमें देखने को मली है और नीचे के लेवल से लास्ट में भी कोई बड़ी रिकवरी आपको दिखाई नहीं पड़ती है 250-200 का जो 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 जोन था एक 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 स्पेक्टेड जोन था जहां में बात करें थोड़ा सा बड़ा टाइम फ्रेम देखें तो क्लियरली पता चलता है ओवरॉल ट्रेंड मार्केट का अभी भी बुलिश ही चल रहा है मार्केट अभी भी अपने सारे मुविंग आवरेज के उपर है अट्राजार के उपर ट्रेड कर रही है उपर के लेवल स जिस प्रकार की मुवमेंट है उससे कही ज़्यादा खराब हालत आपको मिड कैप स्मॉल कैप में दिखाई पड़ रही है इसे लिए माहौल थोड़ा सा यहाँ पर ज़्यादा ही बियरिश होता हुआ नजर आया बाकी ओवरॉल ट्रेंड तो मार्केट में अभी भी बुलि बहुत ही ज़्यादा इंपोर्टन लेवल है अगर यह लेवल टूटता है तो आपको 18,000 वन निड के लेवल दिखाई पड़ सकते हैं यह कल के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपोर्टन लेवल है रेजिस्टन्स के बार में बात करें तो फिलाल मार्केट यहाँ पर 18,000 का एक सपोर्ट है और 18,600 के आसपास जो की रिसेंट है एक रेजिस्टन्स की तरह नजर आता है तो इस 500-600 पॉइंट की रेंज में मार्केट आपको ट्रेड करती भी नजर आ सकती है न्यूज के बार में बात करें तो जुबिलेंट फूड वर्क्स के रिजर्ट्स आ है और तेजी पहले से फैक्टरीन हो जाती है रिजर्स आता है अच्छी न्यूज आती है उसके बाद गिरावट देखने को मिल जाती है हनिवेल आटोमेशन ने एक बड़ा कॉंट्रेक्ट लिया है 497 करोड का बहुत ही अच्छी बात है गवर्मन्ट आफ इंडिया की दिरफ से तो इनके शेर उल्डर्स के लिए पॉजिटिव न्यूज बनकर आती है जब भी कोई corporate action होता है कोई बड़ा dividend मिलता है या फिर bonus होता है split होता है तो उसके पहले आपको generally तेजी देखने को मिल जाती है valuation अभी बहुत से companies के stretch हो चुके है उसके बावजुद यहाँ पर आपको तेजी continue रहती भी नजरा रही है spice jet to stone connect कुशिन अगर airport वेद डेली मॉंबाई कॉलकत्ता तो spice jet के शेलोर्स के लिए अच्छी बात है फिलाल यह भी फिलाल पूरा जो aviation sector है revival में चल रहा है जो hotel sector है वो भी revival में चल रहा है वहाँ पर भी आपको अच्छी तेजी फिलाल दिखाई पड़ती है तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो please कोई feedback दीजिए thank you stay happy happy investing